arpaa radio dot com की प्रस्तुति, इतिहास का अभ्यास। वाचक स्वर, अनुज श्रीवास्तव।
लौह युगीन सभ्यता। लगभग 1200 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व। लौह धातु की खोज एवं उसके उपयोग का प्रसार। मानव जाति के इतिहास में दूसरी महत्वपूर्ण प्रगति लोहे की खोज और उसके उपयोग के कारण हुई। लोहा तांबा और कांसा की अपेक्षा अधिक सख्त और सस्ता होता है। वो उनकी अपेक्षा प्रचुर मात्रा में उपलब्ध भी है। लोहे की खोज से विविध प्रकार के कृषि औजारों जैसे हल के फाल, हंसिया, कुदाली आदि का बड़े पैमाने पर निर्माण संभव हो गया। लोहे से बनी कुल्हाड़ियों से पेड़ों को काट कर गिराना, बड़े पैमाने पर जंगलों को साफ करना, ये सब संभव हो पाया। इस प्रकार खेती के लिए अधिक जमीन उपलब्ध हो गई। अन्य शिल्पों पर भी लोहे का महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा, क्योंकि उसकी सहायता से विविध प्रकार के औजार और उपकरण बनने लगे, जिनका उपयोग विशेष प्रकार के कार्यों के लिए होने लगा। पुरातत्वविदों ने खुदाई में लोहे से बनी विविध प्रकार की वस्तुएं पाई हैं, जिनमें हथौड़े, निहाई, चिमटे, कील, रूखानी, आरी और गोल रूखानी शामिल हैं। इनसे स्पष्ट है कि अनेक प्रकार के विशेष कौशल वाले कार्य किए जाते थे। लड़ाई में लोहे के हथियारों का उपयोग अधिक होने लगा था। लोहे के उपयोग से कतिपय समुदाय 2000 ईसा पूर्व के लगभग परिचित हो गए, मगर 1400 ईसा पूर्व के आसपास ही लोगों ने लोहे की गढ़ाई का काम सीखा। लोहा बनाने की तकनीक के विकास का श्रेय हिटाइट्स लोगों को जाता है, जो एशिया माइनर यानी तुर्की में रहते थे। घोड़ा पालने का श्रेय भी उन्हीं को है। लौह युग 1200 ईसा पूर्व के आसपास उस समय प्रारंभ हुआ जब फिलिस्तीन, सीरिया, तुर्की, इराक, ईरान और यूनान में लोहे के औजारों का उपयोग होने लगा। जल्द ही लोहे का उपयोग यूरोप के एक बहुत बड़े भाग में भी होने लगा। भारत में लौह युग 1000 ईसा पूर्व के आसपास प्रारंभ हुआ। इस काल के बाद ही गंगा यमुना के दोआब के मैदानों में बस्तियां बनी। ऐसी धारणा है कि गंगा के मैदानों में लोहे के उपकरणों का प्रयोग घने जंगलों को साफ करने के लिए किया गया।
भारत के आदि लौह युग के जो भौतिक अवशेष पाए गए हैं, उनसे संस्कृति के उच्च स्तर का संकेत नहीं मिलता। फिर भी छठी शताब्दी ईसा पूर्व में हम अनेक शहरी केंद्र की स्थापना पाते हैं। उनमें से कुछ आगे चलकर शक्तिशाली साम्राज्य बन गए। लोहे की खोज और प्रयोग से सभ्यता के विकास से संसार के नए क्षेत्रों में उसके प्रसार में सहायता मिली। सभ्यता के उदय का प्रभाव। लोहे की खोज और प्रयोगों से जो सबसे महत्वपूर्ण परिवर्तन आया, वो था सभ्यता का प्रसार। ये इसलिए संभव हो पाया कि विश्व के अनेक क्षेत्रों में अब खेती की जा सकती थी। सभ्यता के प्रसार के साथ पहले की अपेक्षा अधिक संख्या में संसार के अनेक हिस्सों में नगरों का उदय हुआ। शासक और उच्च वर्गों के लोग इन नगरों में रहते थे। वे स्थान उन अनेक शिल्पों के केंद्र भी थे जिनका उदय सभ्यता के साथ हुआ। सभ्यता के प्रसार के परिणाम स्वरूप विश्व के विभिन्न भागों के बीच व्यापार भी आरंभ हुआ और इस प्रकार एक स्थान पर बनी वस्तुओं का विनिमय दूसरी जगहों पर बनी वस्तुओं के साथ होने लगा। परिवहन के साधनों, विशेषकर जहाज रानी में सुधार हुआ। व्यापार के विस्तार में एक और परिवर्तन हुआ। पहले व्यापार वस्तु विनिमय के आधार पर होता था। अब अनेक सभ्यताओं में मुद्रा का प्रचलन आरंभ हुआ। इससे खरीदी बिक्री पूर्व की अपेक्षा सरल हो गई। वस्तुओं का उत्पादन अब स्थानीय समुदाय के लिए न होकर बड़े बाजार के लिए हो गया, जिससे व्यापार बढ़ा, क्योंकि विभिन्न वस्तुओं के मध्य आवश्यकताओं को पूर्ण करने के लिए ये आवश्यक था। युद्धों ने भी संस्कृति के विस्तार पर प्रभाव डाला। इस युग की सभी सभ्यताएँ लोगों के मिलने से विकसित हुईं।
Arpaa radio dot com की प्रस्तुति, इतिहास का अभ्यास।